अलो गाईज वेल्कम बेक टू माय चैनल आज के व्लोग की शुरुवात परसाथ के साथ बहुत अच्छा मुसम हो रखा है मज़ा आ रहा है बारी शुरी मस्त वाली ना ले जल मैं भी ना हूंगा तो बाढ़ जाने से डर रहे गाई भी यह पाड़ी हाथ दो लबजी दा आध दो ले यह देख हवा से गेट तेरे लग जाएगा थुड़ा सागे खड़ा ले पूल मस्ती चलरी है क्या कर रहा है हीरा तानिय अपने कान को बचारी है थाकि कान ना भीग जाए पर इतनी बारिष में भीग ने तो गेए पापा को भीगो दिया इन्होंने दोनों बच्चे हीरा तो बहत ही ज्यादा मज़े करने लग गया बारिश में दूसरी बार नाराज ये बारिश में इसी साल नाना शुरू किया इसने और अब तो रुखता ही नहीं काफी देर से कहने लग रहा था मौसम शुरू होते ही बोलने लग गया था मम्मी मैं नाउंगा नाउंगा आज मैं नाउंगा खंड़ी बहुत लग रही है खंड़ी बहुत लग रही है वीवान तुझे भी लग रही है सर्दी यह काल अटग गया वीवान काल अटग गया नीचे उतर ले तान्या चोट लग जाएगी जे स्कूल में हम जाते हैं न स्कूल कहना बोड़ी पटी गया हमारी चत से दिखाई देता है इनका स्कूल तो ये गाईज चत पे नान आके इनका मन नी भराव गली में भी आगे रेलिंग पकड़ पकड़ के जाना पड़ रहा है क्योंकि फिसल जाएंगा देखा मेरी चिंता नहीं है केमरे की चिंता है तो गाईज मस्त मस्त बारिश हो चुकी है हमने खूब इंजॉय किया बारिश में खूब ना आए और अब मन कर रहा है पकोड़े खानेगा तो अब खाएंगे पकोड़े और यह दोनों मेरे से पहले आके बार खड़े हो गए हम भी जाएंगे हैं बेशन भी लेके आना है वो भी खतब हो गया हरी मिर्च हरी मिर्च भी तो गाइस मैं तो बैठा हूँ स्टूडियो में काम कर रहा था अभी अभी सीमा का फोन आया है जी पकोड़े बन चुके हैं तो चलिए उपर चलते हैं और खाते हैं पकोड़े ले भई खाले यह देखो गाइस लेटा पड़ा है इतना थक गया पड़ते पड़ते उठ जा ले अब पकोड़े खाले थका आउट दूर हो जाएगी बहुत ही टेस्टी बने गाइस तान्या मेरी बेटी सिंसियर है पड़ाई कर रही है अपनी और भाई साब पेज डूण रहा है काम करने के लिए अभी लोटा हुआ था तुम मैंने चुपके से वीडियो बना लिया तेरा तूटा हुआ सिक्का ले रहा है यह पैंसिल का और इसके अंदर डाल के जुगाड विठा के काम कर रहा है इसको छीली ले इतनी मेहनत क्यों कर रहा है अच्छा शार्पनर उपर है यह आज बेरे पास आए हुए है सारे नीचे स्टूडियो में बैठे हैं हम और वैसे हम इस कमरे में एक रिजन से और भी बैठे हैं क्योंकि यहाँ पे एसी चल रहा है मिडल क्लास फैमली है गाइस क्या करें गरीब आदमी है जिस कमरे में एसी चलता है उसी में आके बैठ जाते हैं हम तो सारे पर यह जब पास बैठा होता ना तो यह अलग नहीं बैठता है यह चिपक के बैठता है चाहे मेरे पास बैठा हो चाहे मम्मी के पास बैठा हो चाहे तानिया का पास बैठा हो ऐसे चिपक के बैठ जाता है छोटा सा बच्या हमारा सब का लाडला है तो आज के व्लोग में गाईज बस इतना ही I hope आपको व्लोग पसंद आया होगा और पसंद आया तो लाइक कीजिएगा चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा हम कल फिर मिलेंगे एक नए व्लोग के साथ तब तक के लिए बाए